Hello students, hi, welcome back to my channel LEARNING WITH DIVYA। आज हम बात करेंगे स्टूडेंट्स हमारी वीडियो में PANCREAS की। अभी आपने जाना होगा और आपको पता भी चला होगा कि ARMY की TGT, PGT, PRT की वैकेंसीज आई हैं, समथिंग 8000 वैकेंसीज हैं, जिसमें आपकी PGT HOME SCIENCE की भी वैकेंसी है, तो उसमें भी वीडियो आपको हेल्प करेगा। इसके अलावा यूपी TGT PGT अगर 2020 का फॉर्म आपके आ जाता है तो उसमें भी आपको हेल्प करेगा, NET JRF में भी हेल्प करेगा। हम इस टॉपिक को कई बार पढ़ चुके हैं, मैंने आपको ये डाइजेस्टिव सिस्टम में भी समझाया है और आपको मैंने ये जो है डायबिटीज़ में भी समझाया है। आज हम फिर PANCREAS की बात करेंगे क्योंकि हम अपडेट हो रहे हैं, ठीक है। डेली टू डेली कुछ ना कुछ ऐसा मुझे नया अपडेट होता है जो मैं आपको बताती हूँ इस वीडियो के थ्रू। तो पहले के वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा और इसको भी ध्यान से देखिएगा लास्ट तक, ये आपको आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा स्टूडेंट्स, क्योंकि यहाँ से अब आप समझ लीजिए डीप क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अगर आपसे वो भी पूछी जाती है, जीएस भी पूछी जाती है, तो नॉर्मल जनरल साइंस में भी ये टॉपिक कवर होता है, ठीक है ना। तो PANCREAS की बात हम स्टूडेंट्स करेंगे, अग्नाशय की बात हम करेंगे, हेल्पफुल वीडियो है, आपको हेल्प करेगा। चलिए let's start the topic. PANCREAS के बारे में आप जानते हैं कि ये क्या है, second largest gland of the body, of the human body. Human body की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। फर्स्ट कौन सी है आपके? लीवर है। सेकंड कौन सी है? PANCREAS है, अग्नाशय है। इसके अलावा ये क्या है? ये मिक्स ग्लैंड है। मिक्स ग्लैंड का मतलब क्या होता है आपके? मतलब मिश्रित ग्रंथि बोली जाती है। क्यों? क्योंकि ये एंडोक्राइन, एक्सोक्राइन, अंतःस्रावी, बहिर्स्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि होती है, इसलिए इसे मिक्स ग्लैंड बोलते हैं। ये भी आपको पता है। अब इसमें आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस पाए जाते हैं। ये जो आपको ये फ्लावर जैसा पार्ट दिख रहा है, दीज आर द आइलेट्स, ठीक है। इनमें आपके अल्फा, बीटा, डेल्टा सेल्स पाई जाती हैं, जिनसे कुछ हार्मोन सिक्रीट होते हैं जो हमारे बॉडी के बहुत सारे फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं, परफॉर्म करते हैं प्लस हेल्प करते हैं प्लस कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो उनको हम जानेंगे। आज हम अल्फा, बीटा, डेल्टा सेल्स के बारे में ही बात करेंगे केवल। PANCREAS में जो आपके आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस में जो ये सेल्स पाई जाती हैं। चलिए इतनी बात हो गई। यहाँ पर देख लीजिए, ये है pancreatic islets, these are the alpha cells, beta cells and आपके डेल्टा सेल्स, जो कि इसमें आपके पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट आप सबसे पहले हम बात करेंगे बीटा सेल्स के बारे में। देखिए स्टूडेंट्स, जो बीटा सेल्स होती हैं इससे आपके इंसुलिन हार्मोन सिक्रीट होता है। इंसुलिन हार्मोन आपको पता ही है, सिक्रीशन ऑफ इंसुलिन हार्मोन जो आपके डायबिटीज ना होने देता है, बॉडी के अंदर ग्लूकोज के लेवल को कंट्रोल करता है, जो आपके इंसुलिन हार्मोन होता है, ठीक है। अगर इंसुलिन की कमी हो जाती है तो आपके क्या होता है? डायबिटीज कॉज होता है, डायबिटीज मेलिटस, मधुमेह कॉज होता है, क्योंकि जो आपके ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म है बॉडी के अंदर, चयापचय की जो क्रिया है वही नहीं हो पाती है, ठीक है, ग्लूकोज मेटाबॉलाइज नहीं हो पाता है। इसके अलावा जो जिंक होता है, जिंक, जिंक आपके क्या है?
क्या है, मिनरल है ना, वो क्या करता है, वो इंसुलिन के निर्माण में सहायक होता है, ठीक है, मतलब इंसुलिन के प्रोडक्शन में हेल्प करता है। अगर अधिक ग्लूकोज आपकी बॉडी में हो जाएगा, वो ग्लाइकोजन की फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हो रहा है, तो उसको हेल्प करता है कन्वर्ट करने में, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन की फॉर्म में कन्वर्ट करने में हेल्प करता है आपके इंसुलिन, ठीक है। अब जो ग्लाइकोजन की फॉर्म में जो ग्लूकोज होता है, जो ग्लाइकोजन है आपका और जो ग्लूकोज होता है, ये आपके दो जगह स्टोर होता है। फिफ्टी परसेंट आपके होता है ये लीवर में, ठीक है, लीवर में स्टोर होता है फिफ्टी परसेंट, और फिफ्टी परसेंट आपके स्टोर होता है एडिपोज टिश्यूज में। एडिपोज टिश्यूज में इसमें आपके फैट भी स्टोर होता है। क्लियर हो गया। और अगर इंसुलिन की कमी हो जाती है तो आपके क्या होता है, डायबिटीज मेलिटस कॉज होता है, ये आपको पता है। ये बीटा सेल्स की बात हुई। इसके बाद क्या है, डायबिटीज मेलिटस आपके टू टाइप्स का होता है, मैंने डायबिटीज में आपको पढ़ाया हुआ भी है, type one and type two. Type one जो होता है स्टूडेंट्स, ये बहुत खतरनाक है, इसे जुवेनाइल डायबिटीज भी कहते हैं, मतलब ये बच्चों में होता है प्राय, ठीक है। इसमें जो बच्चे होते हैं जब वो पैदा होते हैं तभी से उनके जो है डायबिटीज कॉज हो जाती है, या कुछ उम्र आने के बाद कॉज हो जाती है, इम्यून सिस्टम खराब हो जाता है। ये जो डायबिटीज होती है कभी क्योर नहीं होती, इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है, इसको प्रिवेंट नहीं कर सकते। बहुत टेन परसेंट चांसेस हैं केवल इसको प्रिवेंट करने के, वरना इसके चांसेस नहीं होते हैं, इसको प्रिवेंट नहीं किया जा सकता, ये कभी ख़त्म नहीं होती है। इसमें जो PANCREAS है आपका, जो अग्नाशय है, वो पेशेंट का डैमेज हो जाता है, ठीक है। ये टाइप वन डायबिटीज़ जो है वो बहुत डेंजरस होती है। टाइप टू डायबिटीज़ होती है आपके डिपेंड करती है लाइफ स्टाइल के ऊपर। अब व्यक्ति का लाइफ स्टाइल बदल गया, मान लीजिए पहले वो मीठा नहीं खाता था, अब वो बहुत मीठा खाने लगा है, या कह रहे हैं कि उसके लाइफ स्टाइल में बहुत से कॉजेज हो सकते हैं कि जैसे डेली रूटीन खराब कर लिया है, डाइट अपनी ईटिंग हैबिट्स खराब कर ली हैं, तो टाइप टू डायबिटीज़ कॉज होने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं, ठीक है। इसको आपके परहेज करने से, दवा लेने से, ट्रीटमेंट करने से नाइन्टी परसेंट क्योर किया जा सकता है, जो कि आपके योगा है, प्राणायाम है, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, एक्टिविटीज़ हैं जिसके थ्रू टाइप टू डायबिटीज़ को क्योर किया जा सकता है। क्लियर होगी दोनों बातें। नेक्स्ट हम बात करेंगे डायबिटीज़ टेस्ट की भी स्टूडेंट्स। डायबिटीज़ को टेस्ट किया जाता है, जब आप हॉस्पिटल्स में जाते हैं तो पेशेंट को अगर डायबिटीज़ है तो वो पता करने के लिए टेस्ट किया जाता है। दो तरीके से टेस्ट होते हैं, एक होता है बिफोर मील, एक होता है आफ्टर मील। बिफोर मील मतलब खाने से पहले जब फास्टिंग होती है, सुबह आपको डॉक्टर बिल्कुल खाली पेट बुलाता है, फास्टिंग एकदम, आप बिल्कुल निर्जल जाते हैं, बिना कुछ खाए पिए जाते हैं, देन डॉक्टर जो है वो टेस्ट करते हैं, उसे बिफोर मील बोलते हैं। और आफ्टर मील खाना खाने के बाद चेक करी जाती है बॉडी में क्या चेक करा जाता है, ब्लड में ग्लूकोज का लेवल, ठीक है।
तो नंबर वन की हम बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे बिफोर मील की। अब बिफोर मील में क्या है आपके, ये लिखा है 70 to 80 mg per DL of blood. ये डीएल क्या है यहाँ पे, DL is decilitre of blood, ठीक है। ये यूनिट है जिसमें आपके डायबिटीज मेजर किया जाता है। तो खाने से पहले आपके 70 to 80 mg decilitre of blood आना चाहिए, इसका मतलब ये नॉर्मल वैल्यू है। अगर इससे ज़्यादा आ रही है तो भी पेशेंट को डायबिटीज है, और इससे कम भी आ रही है तब भी समस्या की बात है, ठीक है। तो 70 to 80 mg per decilitre of blood ये आपके नॉर्मल वैल्यू है जो बिफोर मील आपकी रीडिंग्स आनी चाहिए, मेजरमेंट्स आने चाहिए, ये आने चाहिए। आफ्टर मील हम बात करेंगे, खाना खाने के बाद अगर आप टेस्ट करा रहे हैं डायबिटीज का तो कितना आना चाहिए, 180 mg per decilitre of blood, ये आपके नॉर्मल वैल्यू है। इससे ऊपर आ रही है तो डायबिटीज है बॉडी के अंदर, इससे बहुत कम रीडिंग आ रही है तो भी आपके अंदर शुगर का लेवल कम है, जो कि नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ब्लड की शुगर है ग्लूकोज, ठीक है, ब्लड की शुगर है, ब्लड के लिए इंपॉर्टेंट है ग्लूकोज। आपके सारे जो ऑर्गन्स हैं वो ग्लूकोज की फॉर्म में ही आपके एटीपी कंज्यूम करते हैं, ग्लूकोज को कंज्यूम करते हैं सेल्स आपके सभी टिश्यूज। तो 180 mg per DL of blood होना चाहिए, ये नॉर्मल वैल्यू है। अगर इससे ऊपर है तो डायबिटीज है। ये आफ्टर मील टेस्ट होता है, ठीक है, ये नॉर्मल वैल्यूज है। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्टूडेंट्स अल्फा सेल की। मैंने आपको बताया ना अल्फा, बीटा और डेल्टा सेल्स की हम बात करेंगे। पहले बीटा सेल्स की बात हो गई, अब अल्फा सेल्स की बात करेंगे। इससे ग्लूकेगॉन हार्मोन निकलता है, सिक्रीशन ऑफ ग्लूकेगॉन हार्मोन होता है अल्फा सेल से। ये लीवर एडिपोज टिश्यूज में स्टोर ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। आपके जो भी, अब जैसे आप व्रत करते हैं, फास्ट करते हैं कभी भी, तो आप बाहर से खाना नहीं ले रहे हैं, लेकिन तब भी आप एनर्जेटिक फील करते हैं। वो क्यों करते हैं? क्योंकि आपका जो स्टोर ग्लाइकोजन है वो ग्लूकोज के फॉर्म में चेंज होने लगता है, फास्टिंग में वो हेल्प करता है आपको, ठीक है। तो ये रिएक्शन कॉज होती है। रिएक्शन क्या है? C six H twelve O six that is glucose. ये ऑक्सीजन के साथ में O two that is oxygen, उसके साथ में क्या करता है? कंबाइंड होता है, रिएक्ट करता है, तो क्या निकलता है आपके? सी ओ टू निकलती है जो आपके लंग्स के थ्रू बाहर निकल जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड, एच टू ओ निकलता है, वाटर निकलता है, plus ATP, ATP that is adenosine triphosphate, जो आपके एनर्जी बॉडी के अंदर कंज्यूम होती है, यूज होती है। तो ये रिएक्शन होती है, इस रिएक्शन के थ्रू आपके जो ग्लाइकोजन है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है, आपकी बॉडी में यूज होता है एटीपी की फॉर्म में। क्लियर हो गया? अल्फा सेल से जो ग्लूकेगॉन हार्मोन निकलता है वो इस रिएक्शन में हेल्प करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्टूडेंट्स डेल्टा सेल्स के बारे में। डेल्टा सेल से क्या निकलता है आपके? सोमैटोस्टेटिन, ठीक है, सोमैटोस्टेटिन हार्मोन निकलता है, सिक्रीट होता है। और ये क्या करता है? ये आपकी जो बीएमआर रेट है, regulates BMR, BMR basal metabolic rate को रेगुलेट करता है आपके डेल्टा सेल्स से निकलने वाला सोमैटोस्टैटिन हार्मोन। अब बीएमआर क्या होता है? अब सबसे पहले हम बात करेंगे बीएमआर की। बीएमआर क्या है? Basal metabolic rate.
मतलब आपकी जो सेल्स हैं बॉडी के अंदर O2 को कंज्यूम करने की क्षमता बताता है। बीएमआर के थ्रू हम ये मेजर करते हैं कि जो हमारी सेल्स हैं वो कितनी ऑक्सीजन को कंज्यूम कर रही हैं, क्या कैपेसिटी है कंज्यूम करने की ऑक्सीजन को, ठीक है। तभी तो आपने वो पढ़ा है ना फूड्स एंड न्यूट्रिशन में, बीएमआर को चेक करने के लिए उसको एक रूम में बंद कर देते हैं और देन उसका बीएमआर मेजर किया जाता है, ठीक है। O2 को कंज्यूम करने की क्षमता बताता है आपके बीएमआर, बेसल मेटाबॉलिक रेट। उसको रेगुलेट कौन करता है आपके सोमैटोस्टेटिन हार्मोन, सोमैटोस्टेटिन हार्मोन, ठीक है। और जो कि किससे सिक्रीट होता है आपके डेल्टा सेल से। डेल्टा सेल्स किसमें पाई जाती हैं आपके PANCREAS के आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस में पाई जाती हैं। क्लियर हो गया। अब जो बीएमआर है इस पे थायराइड ग्लैंड से निकलने वाला जो थायरॉक्सिन हार्मोन होता है वो भी वर्क करता है। ये रही एक्स्ट्रा नॉलेज, एक्स्ट्रा ज्ञान। अब यहाँ पर आपको कुछ चीजें बहुत ध्यान से पढ़नी है, समझनी है, रिवाइज करनी है, नोट डाउन करनी है, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है। अब एग्जाम में आपसे ऐसे पूछ सकता है कि बीएमआर को कौन सा हार्मोन रेगुलेट करता है, तो that is somatostatin hormone regulate करता है, ठीक है। ग्लूकोज के लेवल को ब्लड में कंट्रोल कौन करता है, तो कौन करता है आपके इंसुलिन हार्मोन करता है, जो कहाँ से सिक्रीट होता है, बीटा सेल से सिक्रीट होता है। इस तरीके से क्वेश्चंस आपसे पुट किए जा सकते हैं स्टूडेंट। क्लियर हो गई बात, आपको समझ में आ गई। नेक्स्ट हम बात करेंगे, कुछ भी नहीं बात करेंगे। अब अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए स्टूडेंट्स, चैनल को शेयर कीजिए, और जिन भी स्टूडेंट्स को मेरे नोट्स PDF के फॉर्म में चाहिए वो व्हाट्सएप ग्रुप पर ऐड हो सकते हैं। आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे आप प्रेस करेंगे तुरंत आप उस वीडियो पे पहुंच जाएंगे जहां पर मैंने Procedure बताया है। उस Procedure को आप फॉलो कीजिए स्टूडेंट्स और आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पर ऐड हो जाएंगे। वहां पर आपको जितना मैंने पढ़ाया है वो PDF के फॉर्म में पीडीएफ्स मिल जाएंगे। तो thank you so much. Video कैसा लगा लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। आज अपने PANCREAS के बारे में पढ़ा है और ये आपको आपके सब प्रकार के एग्जाम्स में बहुत हेल्प करेगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नेक्स्ट रिवीजन के साथ। अब कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी लगाएंगे हम, कुछ क्वेश्चन आंसर्स की सीरीज भी लाएंगे जो आपको हेल्प कर सकें आपके एग्जाम्स में। चलिए स्टूडेंट्स बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। सब अपना ध्यान रखिएगा और घर से मत निकलिएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए ओके बाय।